हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं SURJEET SINGH. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे CP3S3 pump की टेस्टिंग के बारे में। तो इसको पंप हमने रिपेयर किया है, इसमें किट डाली है जो उसकी सील थी, सील लीक कर रही थी। तो पहले कनेक्शन की बात कर रहे हैं, हमने इसका मेन कनेक्शन लाया है। यहाँ देखिए डीजल अंदर जा रहा है और यहाँ से डीजल है जो बाहर आ जाएगा और यहाँ से इस पाइप के थ्रू यहाँ पे पॉइंट में लग जाएगा। देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे हमने एक when pump pressure की गेज लगा रखी है कि हमारा जो when pump pressure वो चेक करें कितना बन रहा है। तो देखिए यहाँ पे when pump pressure बन रहा है हमारा। तो इस तरीके से हमने इसका कनेक्शन किया है। ये इसकी रिटर्न की पाइप लगाई है हमने, जो रिटर्न डिलीवरी होगी वो बैक जो रिटर्न टैंक में चली जाएगी। और यहाँ पे हमने एक नोजल लगाई है, फिलहाल अभी हमने नोजल लगाई है, बाद में इसका प्रेशर भी चेक करेंगे ये कितना प्रेशर बना रहा है, वो भी चेक करेंगे पूरा। तो यहाँ पे देखिए हमने मशीन चलाई है सौ आरपीएम पे एंटी क्लॉक, आप देख सकते हो ये एंटी क्लॉक चलते हैं पंप, तो इसको एंटी क्लॉक की डायरेक्शन में हमने चलाया है सौ आरपीएम पे। तो यहाँ पे हम स्टॉक लगाते हैं और डिलीवरी देखते हैं कि हमारी जो डिलीवरी है वो कितनी आ रही है मैनुअल में। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी, इसकी सील लीक कर रही थी, तो उसके अंदर हमने जो सीलें डाली हैं और इसकी सर्विस किटें नहीं डाली हैं। इस पंप को कैसे खोलना है, कैसे फिट करना है, कितना टॉर्क कहाँ लगाना है और इसकी जो डिलीवरी है वो कितनी आनी चाहिए, उसके बारे में पूरा बताएंगे। देखिए यहाँ पे जो सीलें डाली थी हमने, आगे से भी सील नहीं आ रही और साइड में जो होल होता है इसका, वहाँ से भी कोई बिल्कुल भी लीक नहीं आ रहा। इसमें दिक्कत क्या है, साइड में होल होता है, वहाँ से डीजल आने लग जाता है, तो वहाँ से भी कोई लीकेज नहीं आ रही। तो यहाँ पे हमारी डिलीवरी आ रही है। तो हमने इसकी पूरी किट चेंज की है। इसको खोलने के लिए लिफ्टर का इस्तेमाल होता है, वो पूरा वीडियो आपको एंड पे लिंक मिल रहा है, आप वहाँ से देख सकते हो कि इस पंप को कैसे रिपेयर करना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों 110 सीसी के आसपास हमारी जो डिलीवरी आ रही है। अभी जो है हम आरपीएम 500 कर लेते हैं। तो देखिए अभी 500 आरपीएम किया है हमने मशीन के एंटी क्लॉकवाइज, और यहाँ पे भी हमारी डिलीवरी देखते हैं 500 आरपीएम पे हमारी जो डिलीवरी कितनी आ रही है। सिंगल स्ट्रोक रखा है हमने दोस्तों। तो यहाँ पे भी डिलीवरी देख लेते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो आपको हमारी नई नई वीडियो मिले उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो डिलीवरी है वो भी 110 सीसी के आसपास आ रही है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे भी सेम डिलीवरी आ रही है 110-20 के आसपास। अभी हम मशीन को जो है देखिए यहाँ पे पंप हमने सर्विस किया पूरा, आपको एंड पे लिंक मिला, आप यहाँ से देख सकते हो इसको कैसे रिपेयर करना है। तो देखिए अभी हम इसका जो प्रेशर चेक करेंगे कि हमारा जो पंप है कितना बार का प्रेशर बना रहा है। डिलीवरी हमने इसकी चेक करी, बिल्कुल ओके आ रही है। अभी हम इसका प्रेशर चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है, नोजल जो जहाँ पे नोजल लगाई थी वहाँ पर नोजल को खोल लेते हैं। तो यहाँ से हम नोजल खोलते हैं एक बार, और नोजल खोलने के बाद यहाँ पे डेल्फी किट आती है, जो डम्मी रेल आती है वो लगा लेते हैं। देखिए आपको ये डम्मी रेल चाहिए, डेल्फी किट चाहिए तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से भी इसको परचेज कर सकते हो। हर पंप में आप इसमें लगा सकते हो, बोश, डेल्फी, डेंसो, कॉन्टिनेंटल, हर तरह के हाई प्रेशर पंप में लगा सकते हो। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों हम मशीन चलाते हैं यहाँ पे।
और यहाँ पे हम प्रेशर चेक करेंगे हमारा जो पंप है कितने बार का प्रेशर बना रहा है। तो यहाँ पे देखिए हमारा पंप है जो सोलह सतारह सौ बार का प्रेशर बना रहा है, बिल्कुल जो बिल्कुल ओके है। तो आपको यहाँ दोबारा चेक कराते हैं। देखिए यहाँ पे हम मशीन के पास रखे हैं इसको और यहाँ पे मशीन को चलाते हैं और जैसे मशीन चलेगी हम इसको हम स्टॉप कर देंगे एकदम से, ताकि जो पाइप वगैरह ना फटे। देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा प्रेशर जो बिल्कुल ओके बना, सतारह अठारह सौ बार का प्रेशर बन गया यहाँ पे हमारा। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हो कि आपका पंप जो प्रेशर बना रहा है कि नहीं बना रहा। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को।